हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर आपके लिए रीजनिंग की एक क्लास लेकर आया हूं दोस्तों। तो आज की जो क्लास है हम जो क्लास है हमारी, आप जैसे कि देख सकते हैं, ये ये क्लास किससे रिलेटेड है, ये क्लास होने वाली है आपकी रिलेटेड किससे दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए। तो ये क्लास है श्रृंखला और श्रेणी क्रम से, यानी Series Test से रिलेटेड है, ठीक है ना दोस्तों। और दोस्तों एक बात और है, ये जो क्लास है थोड़ी सी टफ हो गई, ठीक है ना। क्वेश्चन टफ होने यानी क्लास टफ होने के लिए हमें ज़्यादा टाइम लग सकता है, क्वेश्चन भी ज़्यादा है, ठीक है। तो कोशिश यही रहेगी कि जल्दी से जल्दी हम क्लास स्टार्ट करें। और एक रिक्वेस्ट है बस आपसे, अगर दोस्तों आप आज हमारी क्लास फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो ठीक है, तो प्लीज़ आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि आप, हमने इसकी एक अलग बेसिक क्लास बनाई है, ठीक है, तो आप प्लीज़ वो बेसिक क्लास देख लीजिए, ठीक है ना दोस्तों। बस यही मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलिए दोस्तों, और एक बात और है, जो भी मेरे दोस्त किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को यानी क्वालिफाई करना चाहते हैं, किसी भी कॉम्पिटिटिव कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप बैठना चाहते हो, सभी एग्जाम के लिए खास होने वाले, ठीक है ना, चाहे कोई भी हो दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास दोस्तों। तो आज की क्लास की स्टार्ट कैसे करते हैं, आज के विचार से। तो आज का विचार क्या है समझते हैं दोस्तों। खोल दे पंख मेरे, खोल दे पंख मेरे, कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है। पर जो परिंदा है वो क्या बोलता है कि पंख खोल दो मेरे, ठीक है ना, पंख खोल दीजिए और अभी और उड़ान बाकी है। ज़मीन नहीं है मेरी मंजिल, अभी पूरा आसमान बाकी है। मतलब कहना ये चाहता है कि अभी जो मैंने जितना एम आपने अचीव किया, ठीक है, सिर्फ इतना ही एम के एम अचीव करने के बाद आपको सेटिस्फाई नहीं होना दोस्तों। कब तक सेटिस्फाई नहीं होगे आप, जब तक आपको मतलब जिस तरह से यहाँ पर कहा गया, ज़मीन ही सिर्फ मेरा एम नहीं, ठीक है, मेरे ज़मीन ही मेरी मंजिल नहीं, अभी पूरा आसमान बाकी है। कि जो पूरा आसमान यानी अभी और एम क्वालिफाई यानी और ज़्यादा एग्जाम पास करने हैं आपको और, और पब्लिक के सामने खुद को सिद्ध करना है, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय व्यर्थ ना करते हुए, क्लास आज लंबी होने वाली थोड़ी, तो चलिए बात करते हैं आज की क्लास के लिए। तो आज की जो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इस फर्स्ट क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, किस तरह से ये क्वेश्चन बना हुआ समझते हैं, किस किस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं। देखिए तो निम्नलिखित सॉरी, निर्देश निम्नलिखित दिए गए संख्या श्रृंखला के प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। मतलब कि जहाँ पे ये चिन्ह दिए गए यहाँ पर पूछ रहा कौन सी संख्या आएगी, ठीक है। तो बताना कुछ इस तरह से, देखो यह है चौबीस, यहाँ पे है पैंतीस, यहाँ पे बीस, यहाँ पे थर्टी वन, यहाँ पे सोलह, यहाँ पे सत्ताईस, एक और संख्या और एक और संख्या बतानी है आपको। तो किया क्या है इस क्वेश्चन में देखते हैं, समझते हैं। तो यहाँ पे अगर देख लिया जाए तो इसका कॉम्बिनेशन थर्ड के साथ है दोस्तों, इसका इसके साथ, समझे ना हम, तो इसका फिर इसके साथ। तो यहाँ पे किया ये है दोस्तों, यहाँ पे भी चार घटा दिया, यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार और यहाँ पे भी चार। जब ऐसे ही घटाया गया तो अब इसके बाद हम नेक्स्ट भी देख लेंगे। तो यहाँ पर फिर चार घटा दोगे, चार घटा दोगे तो कितना बचने वाला है बारह, उसमें से भी चार घटा दोगे सत्ताईस, चार तेईस। तो ऑप्शन थर्ड आपका आंसर रहेगा। तो समझे दोस्तों हम किस तरह से क्वेश्चन सोल्व करना है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट में क्या है, यहाँ पर पाँच अट्ठारह थर्टी वन चौवालीस सत्तावन और ये क्वेश्चन मार्क। तो बताते हैं यहाँ पे किया क्या गया। अगर देख लिया जाए दोस्तों यहाँ पे कितने तेरह ऐड करे, यहाँ पर भी तेरह ही ऐड किए, तो फिर तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, जब सब में तेरह ऐड किए हैं तो यहाँ पर भी तेरह ही, ठीक है ना। तो और तेरह ऐड कर दोगे तो क्या होगा, आंसर मिल जाएगा आपको। तो कितना मिलने वाला, जीरो एंड सेवन, तो सत्तर जो है थर्ड ही ये भी आपका आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्या किया गया, <clears throat> यहाँ पे है चार सौ बीस, तीन सौ साठ, तीन सौ दस, दो सौ सत्तर, दो सौ चालीस और उसके बाद फिर यहाँ पर देख लिया जाए तो कितना हुआ दोस्तों, साठ घटाए, यहाँ पर पचास है, यहाँ पर कितने हैं चालीस, और यहाँ पर कितने हैं तीस, और अब कितने कम करने बीस, तो बीस करने तो ये कितना हो गया, तो दो सौ बीस, यानी पहले वाला ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। समझे आप। चलिए और चलते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन लिखा हुआ छः ग्यारह अट्ठारह सत्ताईस अड़तीस और अगला है क्वेश्चन मार्क। ठीक है, आपको बताना है दोस्तों। तो क्वेश्चन है ये कौन सा, फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है आपका, ठीक है ना।
तो यहाँ पे बताना है। चलिए देखते हैं किस तरह से किया। तो यहाँ पे तो दिखाई दिया हमें साफ साफ कि पाँच ऐड किया। यहाँ देख ले जाए तो यहाँ पर कितना सात ऐड किया, यहाँ पर देख ले जाए तो नाइन और यहाँ पर इलेवन। तो जाहिर सी बात अब ऐड होगा थर्टीन, क्योंकि सीरीज बनी हुई दो दो के डिफरेंस पे, ठीक है ना। तेरह ऐड करोगे तो कितना ये बनने वाला है फिफ्टी वन। तो कितना बनने वाला है ये फिफ्टी वन। तो फिफ्टी वन अगर देख ले जाए इन ऑप्शन से मैच नहीं है तो फिफ्थ आंसर आपका रहेगा। तो समझे ना दोस्तों आप क्या आंसर रहेगा आपका फिफ्थ। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पर। तो नेक्स्ट क्या है दोस्तों, ध्यान से देखना दोस्त थोड़ा। ये दो, ये दो, पाँच, नौ, दस, ये ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ पे। तो चलिए समझते हैं। तो यहाँ पे किया क्या गया, वैसे तो दोस्तों जब भी सेम डिजिट की कोई भी संख्या हो तो आंसर देना बहुत दिक्कत होती है सबको, चाहे इसमें मैं ही क्यों ना हूँ। लेकिन जैसे हम, मैं बताता हूँ <clears throat> क्वेश्चन हमारे हैं तो जल्दी तैयार भी हमारे होंगे, जाहिर सी बात है, इसलिए है ना। तो अब थोड़ा सा बस आपको ध्यान रखना है कि, कि मेन मोटो क्या है हमारा, ठीक है। हमारा मोटो है कि आप समझ सके किस किस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो यहाँ पर किया ये गया, समझो जरा। तो यहाँ पे कुछ ये किया गया, देखो यहाँ पर वन का स्क्वायर एंड वन और यहाँ पे वन का क्यूब प्लस वन, यहाँ पर देख लीजिए टू का स्क्वायर प्लस वन और यहाँ पे थ्री का स्क्वायर प्लस वन, सॉरी टू की क्यूब। और देख लिया जाए तो ये कितना हुआ, दो दूनी चार और एक पाँच, तीन दो के तीन बार मल्टीप्लाई करने के बाद आठ, आठ और एक नौ, और यहाँ पर हुआ तीन का स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर नौ और एक ऐड जोड़ दो तो ये कितना होगा दस। अब करना है तीन के क्यूब सत्ताईस और एक अट्ठाईस रहेगा आपका। आंसर क्या रहेगा थर्ड, तो अट्ठाईस आंसर रहने वाला है आपका। ठीक है, एक और क्वेश्चन है कुछ इसी तरह का, ये भी समझते हैं। Zero zero three seven eight और नेक्स्ट, ठीक है ना, zero zero three seven eight और नेक्स्ट। यहाँ पर लिख दिया आपने वन माइनस वन, यहाँ क्यूब घटा दिया आपने, यहाँ टू के स्क्वायर में से वन, यहाँ के टू के क्यूब में से वन, थ्री के स्क्वायर में से वन और थ्री के स्क्वायर क्यूब में से अब माइनस वन, तो ट्वेंटी सिक्स बचेगा दोस्तों। तो समझ गए ना, इन्हें सोल्व कर सकते हो आप। तो यहाँ पे <clears throat> अगर देख लिया जाए तो यहाँ पे हमने जो लगाया एक का स्क्वायर तो एक ही माइनस एक जीरो मिला है। तो इसी तरह यहाँ पर हुआ कितना, ये है चार, चार माइनस एक तीन, यहाँ है आठ माइनस एक सात, ठीक है, नौ माइनस एक कितना हुआ आठ। तो यहाँ पे कितना हो गया ट्वेंटी सेवन यानी ट्वेंटी सिक्स, तो दूसरा ऑप्शन ठीक रहेगा। तो ये तो क्वेश्चन वैसे ही दिखने से ही आसान लग रहा है, क्योंकि दोस्तों अगर देख लिया जाए पहला तो एक का स्क्वायर है, दूसरा दो का, तीसरा तीन का, और ये चार का है, और ये है पाँच का। तो इसके बाद होगा क्या, छः का स्क्वायर यानी थर्टी सिक्स, आंसर इनमें से कोई नहीं, ठीक है ना, ये आंसर है आपका। तो ये क्वेश्चन सेवन था, ये एट क्वेश्चन है। चलिए कर बढ़ते हैं। ये दो तीन आठ सत्ताईस और एक सौ बारह नेक्स्ट आपको बताना है, ठीक है। अगर आपको समझ में आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है ना दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं। अब करना कुछ ऐसा है, क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे दो से तीन बना हुआ है, कैसे बना हुआ, तो इसमें आपने एक की मल्टीप्लाई और एक जेड जोड़ दिया, एक की मल्टीप्लाई और एक जोड़ दिया, यहाँ पर दो की मल्टीप्लाई और दो जोड़ दिया, यहाँ पर भी तीन की मल्टीप्लाई और तीन जोड़ दिया, यहाँ पे यहाँ पे है कितनी, चार की मल्टीप्लाई और चार जोड़ दिया। इसी तरह पाँच की मल्टीप्लाई करनी और पाँच ही ऐड करना है दोस्तों, समझे ना आप। तो चलिए देखते हैं कितने, पाँच दून दस, पाँच और एक छः, तो ये हुआ छः सौ, सॉरी पाँच सौ पैंसठ, फर्स्ट ऑप्शन आपका रहेगा, ठीक है ना। <clears throat> ये हमने मल्टीप्लाई करी पहले पाँच से और फिर पाँच जोड़ दिया। तो एक और क्वेश्चन है दोस्तों, नाइन्थ क्वेश्चन, इसकी तरफ भी बढ़ते हैं। देखो समझते हैं क्या किया, पाँच ग्यारह twenty three forty seven and ninety five, ठीक है। नेक्स्ट आपको बताना है, तो कैसे बताओगे आप, यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई की और एक जोड़ दिया, पाँच दून दस एक ग्यारह, यहाँ पे भी ऐसे ही ग्यारह दूनी बीस और एक, ठीक है ना, तेईस दूनी छियालीस प्लस एक सैंतालीस, यहाँ पे सैंतालीस दूनी चौरानवे है ना, और प्लस एक पचानवे। तो अब पचानवे दूनी देखना है आपको, तो क्या होगा यहाँ पे पचानवे दूनी एक सौ नब्बे, ठीक है दोस्तों। और एक और ऐड कर दो तो एक सौ इक्यानवे बनेगा, ये ऑप्शन रहेगा पांचवा। तो पांचवा ऑप्शन साफ समझ जाओगे आपका आंसर क्या है, ठीक है। अगर यहाँ तक बात समझे तो थोड़ी सी बात और बढ़ानी है हमें, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिए। <clears throat> तो यहाँ पे डायरेक्ट बता सकते हो, यहाँ पे छः का क्यूब यानी दो सौ सोलह आंसर रहेगा। क्यों रहेगा, ये सब क्यूब है दोस्तों। कैसे, एक का क्यूब, ये दो का क्यूब, ये तीन का क्यूब, ये चार का क्यूब। अगर ये पाँच का है तो दो, जाहिर सी बात है नेक्स्ट क्या हो, छः का क्यूब, छः का क्यूब क्या होता है दो सौ सोलह। तो समझे हम दोस्तों। चलिए दोस्तों <clears throat> समझते हैं इस क्वेश्चन को भी। जैसे one two six twenty one eighty eight और बताना है नेक्स्ट वाला आपको क्या है। तो किया गया यहाँ पर क्या, यहाँ पर सिर्फ वन से तो की मल्टीप्लाई और वन कर दिया ऐड। यहाँ पर क्या किया, टू से मल्टीप्लाई टू कर दिया ऐड। यहाँ पे क्या मल्टी, तीन की मल्टीप्लाई और तीन ऐड कर दिया। यहाँ पे चार की मल्टीप्लाई और चार ऐड कर दिया। तो यहाँ पे क्या होगा, पाँच की मल्टीप्लाई और पाँच ऐड कर दोगे तो ये तो पाँच की मल्टीप्लाई करने पे इतना और पाँच ऐड करने पे बनेगा इतना, तो ये चार सौ कितना पैंतालीस बनने वाला है। तो थर्ड ऑप्शन आपका, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, ये थोड़ा सा बड़ा है बस ध्यान में रखकर चलना है। तो क्या किया गया देखते हैं। यहाँ पर कितना है, यहाँ पर लिखा हुआ पाँच, यहाँ पर है बारह, छब्बीस, उसके बाद चौवन। एक मिनट दोस्तों मैं ये रब कर देता हूँ, चौवन, उसके बाद है एक सौ दस और उसके बाद कितना है दो सौ बाईस। और नेक्स्ट आपको बताना है किया क्या गया। बस यहाँ पे पाँच दूनी दस प्लस दो कितना हुआ, यहाँ पे पाँच दूनी दस प्लस दो कितना हुआ बारह, बारह गुना दो प्लस दो, बारह दूनी चौबीस दो छब्बीस, छब्बीस दूनी बावन प्लस दो चौवन, और चौवन गुना दो एक सौ आठ प्लस दो एक सौ दस, तो अभी तक ठीक है। तो यहाँ पे दो की मल्टीप्लाई करने के बाद, यानी ये तो दो की मल्टीप्लाई होगी और उसके बाद दो ऐड कर देना, तो चार सौ छियालीस मिलेगा आपका। जो फर्स्ट है ये आपका ऑप्शन रहेगा, ठीक है ना दोस्तों।
नेक्स्ट पर चलते हैं। थोड़ा पॉइंट के भी क्वेश्चन हो सकते हैं, थोड़ा ध्यान से समझना, ठीक है ना दोस्तों। देखो क्या लिखा हुआ, पाँच, सात पॉइंट पाँच, पंद्रह, सैंतीस पॉइंट पाँच और एक सौ बारह पॉइंट पाँच, और नेक्स्ट आपको बताना है, ठीक है। अगर नेक्स्ट बताना तो जल्दी बताइए दोस्तों। तो यहाँ पर कितना है, यहाँ पर कितना वन पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई, यहाँ पे कितना टू की मल्टीप्लाई, यहाँ पे कितना टू पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई, यहाँ पे कितना, यहाँ पे थ्री की मल्टीप्लाई, और यहाँ पर होगी थ्री पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई, ठीक है ना दोस्तों। <clears throat> कितनी होगी, थ्री पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई। थ्री पॉइंट फाइव की मल्टीप्लाई होने पे three nine three point seven five answer मिलने वाला आपको। तो पांचवा ऑप्शन रहेगा, इसका मतलब इनमें से कोई नहीं, ठीक है। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम है नहीं दोस्तों हमें। अगर कोई प्रॉब्लम नहीं तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए देखते हैं। <clears throat> यहाँ पे एक, पैंसठ, एक सौ चौदह, डेढ़ सौ, एक सौ पिछहत्तर और नेक्स्ट, ठीक है ना। यहाँ पर घटा देते हैं, देखो कितने ऐड किए, सिक्सटी फोर। यहाँ पर कितने ऐड किए, फिर घटा दो फोर्टी नाइन, यहाँ पे थर्टी सिक्स, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। तो मतलब ये हुआ कि ये स्क्वायर में चल रहे दोस्तों, किसका, ये तो आठ का है, ये सात का है, ये छः का है, ये पाँच का है, और अब बचने वाला चार का स्क्वायर, किसका, चार का स्क्वायर। चार का स्क्वायर क्या होगा, देखो तो सोलह घटा दो यहाँ से, सोलह घटाने पे कितना बनेगा, वन नाइन, यानी ऐड करना पड़ेगा सॉरी, तो इनमें से कोई नहीं बनेगा। क्या ऑप्शन आपका, सॉरी ये गलत हो गया, वन नाइन नाइन ये ऑप्शन बनने वाला आपका, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पे है तीन, यहाँ पे नौ, यहाँ पे इक्कीस, थर्टी नाइन, सिक्सटी थ्री और नेक्स्ट ये बताना है आपको। तो ध्यान दीजिए, यहाँ पे कितना ऐड करा सिक्स, यहाँ पे कितना ऐड करा ट्वेल्व, यहाँ पे कितना है अट्ठारह और यहाँ पे कितना है चौबीस। तो अब कितना ऐड करेंगे थर्टी, जब थर्टी ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा नाइन्टी थ्री, तो सेकंड आंसर आपका रहेगा, ठीक है ना। <clears throat> चलिए नेक्स्ट पर, नेक्स्ट है दोस्तों, ध्यान से देखिए ज़रा, यहाँ पर आठ, ये ग्यारह, सोलह, तेईस, बत्तीस और नेक्स्ट आपको निकालनी है। यहाँ पे ऐड किया थ्री, यहाँ पे ऐड किया फाइव, यहाँ पे ऐड किया सेवन और यहाँ पे ऐड किया कितना, इलेवन। तो पता क्या लगेगा, ये दोस्तों प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर मतलब कि अभाज्य संख्या है। अभाज्य नेक्स्ट कितनी होगी, तेरह। तो तेरह जोड़ दोगे आप, तेरह जोड़ने पे कितना बनने वाला, पैंतालीस। दूसरा ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट में क्या है दोस्तों, यहाँ पे दो, यहाँ पे नौ, तीस, ninety three, two eight nine two and next आपको फाइंड करनी है। चलिए यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब किया क्या गया ये समझते हैं। यहाँ पे तीन से तो किया मल्टीप्लाई और तीन कर दिया ऐड। यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही, तीन से मल्टीप्लाई और तीन ऐड। यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही दोस्तों। तो अब हमें पता लगा सीरीज में कर क्या रहा है, तीन से मल्टीप्लाई और तीन ऐड। तीन से मल्टीप्लाई करने पर कितना मिलेगा, सिक्स, ट्वेंटी फोर, एट, ठीक है, और थ्री ऐड कर दोगे तो कितना होगा, एट फोर नाइन। तो थर्ड ऑप्शन आपका रहेगा यहाँ पे। तो नेक्स्ट है ऐसा ही क्वेश्चन, देखिए कितना है। यहीं पे अगर देख लेते हैं, यहाँ पे कितना दस ऐड किया, यहाँ पे कितना बीस, और यहाँ पे चालीस, और यहाँ पे कितना है दोस्तों, यहाँ पे अस्सी। अब कितना ऐड करोगे, एक सौ साठ। तो एक सौ साठ ऐड करने के बाद कितना मिलने वाला है आपको, तो ये मिलेगा आपको एक सौ साठ करने पर तीन सौ पच्चीस। तो सेकंड ऑप्शन आपका रहेगा, ठीक है ना, सेकंड ऑप्शन आपका आंसर रहेगा। यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे घटाया गया, क्या घटाया गया देखते हैं। यहाँ पे हम पच्चीस घटाया है, फिर उसके बाद आपने फिर पच्चीस घटाया है, फिर पच्चीस, दोबारा फिर पच्चीस, और फिर दोबारा एक बार फिर पच्चीस। तो पच्चीस घटाओगे तो कितना बचेगा, सिक्सटी फाइव। तो ऑप्शन कौन सा रहा, फर्स्ट। तो यहाँ तक बात आई समझ में। और चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। यहाँ पर क्या किया गया दोस्तों, यहाँ पर मल्टीप्लाई करी तीन से, यहाँ पर चार से, यहाँ पर तीन से, फिर यहाँ पर चार से, तो फिर मल्टीप्लाई किससे करोगे, तीन से। तो इस तरह से मल्टीप्लाई की गई, तो ये थ्री टू ये होगा, ठीक है ना। तो समझे हम, तो थर्ड आंसर आपका रहेगा। नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्या किया गया, थोड़ा सा ध्यान रखना बस, क्योंकि ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान में रख कर चलना। <clears throat> यहाँ पे तीन की मल्टीप्लाई की, सॉरी ऐसा ना करके आप ऐसा लिखो, नौ की मल्टीप्लाई करी एक से तो नौ मिला, नौ की मल्टीप्लाई किससे करी तीन से तो कितना मिला सत्ताईस, नौ की मल्टीप्लाई करी पाँच से तो मिला कितना फोर्टी फाइव, नौ की मल्टीप्लाई करी किससे किससे सेवन से सिक्सटी थ्री। अब करोगे नौ की मल्टीप्लाई नौ से तो कितना मिलेगा एट्टी वन। तो फर्स्ट आंसर आपका रहेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट पर क्या किया है थोड़ा इसे भी ध्यान से, इसी तरह से ये भी किया गया। सिक्स में वन की मल्टीप्लाई करने के बाद सिक्स, सिक्स में थ्री की मल्टीप्लाई करोगे कितना एट्टीन, और फिर सिक्स में फाइव की मल्टीप्लाई करोगे थर्टी, फिर सिक्स में मल्टीप्लाई करोगे आप सेवन की तो कितना मिलने वाला फोर्टी टू, एंड सिक्स में मल्टीप्लाई करोगे नाइन की तो फिर फिफ्टी फोर। तो सेकंड ऑप्शन आपका रहेगा। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे भी थोड़ा सा ध्यान से रखना है। जो एट है, एट को लिखा गया, पहली संख्या कैसे मिली, तीन के स्क्वायर में से एक घटा दिया आठ, फिर चार के स्क्वायर में से एक घटा दिया फिर मिला पंद्रह, पाँच के स्क्वायर में से एक घटा दिया चौबीस, ठीक है ना। <clears throat> तो अगर यहाँ तक सहमत है मेरी बात से, फिर क्या किया, छः के स्क्वायर में से एक घटा दिया पैंतीस, और सात के स्क्वायर में से एक घटा दिया अड़तालीस। अब करना क्या है, आठ के स्क्वायर में से एक घटाना है, तो चौंसठ एक तिरसठ बनने वाला है ऑप्शन, तिरसठ यानी फिफ्थ आंसर आपका रहेगा। तो समझे हम दोस्तों। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट में भी कुछ ऐसा ही किया गया, बस ध्यान में रखना थोड़ा सा। देखो यहाँ पर दस के स्क्वायर में से एक घटा दिया नाइन्टी सेवन, यहाँ पर नौ के स्क्वायर में से एक घट तीन घटा सॉरी तीन घटाई, तीन घटाने पे कितना है सेवेंटी एट, फिर आपका आठ के स्क्वायर में से एक घटा दिया, तीन घटाई सॉरी सिक्सटी वन, सेवन के स्क्वायर में से तीन घटा दिया तो कितना बचा फोर्टी सिक्स, और फिर सिक्स के क्यू स्क्वायर में से कितना घटा दिया तीन, तो कितना बचा थर्टी थ्री, फिर फाइव के स्क्वायर में से घटा दिया तीन, तो क्या बचेगा पच्चीस दो बाईस, तो क्या बचेगा ट्वेंटी टू, ऑप्शन थर्ड आपका आंसर रहेगा। तो अभी तक तो क्वेश्चन आपके सभी समझ में आए होंगे। नेक्स्ट पर चलते हैं, ठीक है ना दोस्तों। बस ऐसे ही समझते चलना कैसे क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है ना। ऐसे हम करते रहेंगे सारे क्वेश्चन।
तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है आपका, तीन में एक की मल्टीप्लाई, तीन में एक की मल्टीप्लाई करी और एक जोड़ दिया, चार मिला आपको। फिर चार में किया क्या आपने, दो की मल्टीप्लाई और दो जोड़ दिया, फिर मिला दस। फिर दस में किया क्या आपने, तीन से मल्टीप्लाई करी, तीन जोड़ दिया, थर्टी थ्री। फिर थर्टी थ्री में आपने मल्टीप्लाई करी चार की और फिर ऐड कितना ऐड कर दिया, चार, तो वन थर्टी सिक्स। फिर इस बार वन थर्टी सिक्स में फाइव की मल्टीप्लाई करने के बाद फाइव ऐड कर देना, तो कितना मिलने वाला है ये आपका आंसर सिक्स एट फाइव। तो ये दूसरा ऑप्शन आपका रहेगा, ठीक है ना दोस्तों। नेक्स्ट पर चलते हैं। तो नेक्स्ट पर क्या लिखा हुआ है, ध्यान से रखना दोस्तों। यहाँ पे भी, यहाँ पे ऐड करें पाँच, यहाँ पे ऐड करें पंद्रह, फिर ऐड करें कितने पच्चीस, फिर ऐड किए पैंतीस, फिर ऐड किए कितने पैंतालीस, फिर ऐड करोगे आप पचपन। तो पचपन ऐड करने के बाद आपको मिलेगा वन डबल एट। तो फर्स्ट आंसर आपका रहेगा। एक और देखते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट है दोस्तों। यहाँ पर कितना है पाँच, तो यहाँ पर कितने ऐड किए आठ, फिर कितने ऐड किए यहाँ पर सोलह, यहाँ पर फिर आठ, फिर सोलह, तो फिर आठ। आठ ऐड करने के बाद कितना होगा बताइए, यहाँ पर बनने वाला सिक्सटी वन। तो सिक्सटी वन इनमें ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पर पांचवा ऑप्शन आपका रहेगा। क्या बनेगा यहाँ पर सिक्सटी वन आंसर आपका, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा है, समझते हैं बस इसे कैसा। तो यहाँ पर पहला सौ है, यहाँ पे तेरह घटा दिया आपने, फिर तेरह घटा दिए, फिर तेरह है, फिर तेरह घटा दिए, तो उसके बाद फिर तेरह घटा दोगे तो कितना मिलेगा थर्टी फाइव। तो ऑप्शन आपका थर्ड रहेगा। <clears throat> यहाँ पे, यहाँ पर भी समझते हैं, एट है, एट में कितने की मल्टीप्लाई करी सेवन की, और वन ऐड कर दिया, आठ सौ छप्पन और एक सत्तावन, ठीक है। यहाँ पर सत्तावन में की मल्टीप्लाई कितनी छः की और दो जोड़ दिया, इस बार यहाँ पर मिलेगा कितना थ्री फोर फोर। अब थ्री फोर फोर में मल्टीप्लाई करिए आपने फाइव की और थ्री ऐड कर दिया, यहाँ पर मिला हमें, ठीक है। अब मल्टीप्लाई किसकी करनी है आपको, अब आप समझ ही गए होंगे क्योंकि सीरीज बनी है यहाँ तो घटते हुए क्रम में चार और यहाँ बढ़ते हुए में चार जोड़ देना है, तो यहाँ पर बना six eight nine six, six eight nine six, तो कितना होगा ये फर्स्ट ऑप्शन आपका।
तो यहाँ तक बात सारी समझ में आई आपकी, ठीक है। इसके बाद करना क्या है, यहाँ पे यहाँ पे six eight nineteen sixty one one eight seven और यहाँ पर कितना है फाइव सिक्स फाइव। समझते हैं कैसे, यानी नेक्स्ट संख्या क्या, एक मिनट दोस्तों गलत हो गया थोड़ा सा, एक मिनट रुकिए। तो कैसे किया गया ये <clears throat> क्वेश्चन समझते हैं। तो यहाँ पे जो छः है दोस्तों, जो छः है आपका, छः में एक की मल्टीप्लाई करी और दो जोड़ दिया, आठ मिला। अब उसके बाद फिर ठीक है ना, आठ में दो की मल्टीप्लाई करी, फिर तीन जोड़ दिया, फिर इसके बाद इसमें तीन की मल्टीप्लाई करी, फिर चार जोड़ दिया, तो कितना होगा, तीन की मल्टीप्लाई करने पे चार जोड़ने पे सिक्सटी वन, ठीक है। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, सिक्सटी वन में कितने की मल्टीप्लाई करनी है आपको, चार की और पाँच जोड़ देना है, फिर मिलेगा टू फोर नाइन। तो इसी तरह नेक्स्ट जोड़ दोगे आप, नेक्स्ट मल्टीप्लाई क्या होगी, टू फोर नाइन में मल्टीप्लाई करनी है आपको फाइव के और सिक्स जोड़ देना है। तो ऐसे जोड़ने के बाद आपको मिलने वाला क्या है, यहाँ पे मिलने वाला है आपको, ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ तक तो ठीक है ना, तो यहाँ तक सब ठीक है। तो यहाँ पे मिलने वाला वन टू फाइव वन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पर लिखा हुआ फाइव, ठीक है ना, कितना लिखा हुआ फाइव। तो फाइव में थ्री की मल्टीप्लाई करने के बाद पाँच या पंद्रह और चार उन्नीस, ठीक है। उन्नीस में करना क्या है, तीन से मल्टीप्लाई और चार जोड़ देना, उन्नीस चार सत्तावन चार इकसठ। फिर इकसठ में कितना मल्टीप्लाई करनी, थ्री से और चार ऐड कर देना, तो eighty three and eighty seven. फिर उसके बाद यही करना, एट्टी सेवन में कितने करनी, तीन की मल्टीप्लाई और फिर फोर ऐड कर देना, तो फोर ऐड करने पे फाइव सिक्स फाइव, ठीक है ना, तो फाइव सिक्स फाइव ये आपका ऑप्शन रहेगा। तो आपका ऑप्शन फाइव सिक्स फाइव, तो दूसरा ऑप्शन आपका आंसर रहेगा। तो समझे हम दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर, नेक्स्ट में क्या दिया गया यहाँ पे, यहाँ पर जोड़ दिए दो, यहाँ पर जोड़ दिए चार, यहाँ पर जोड़ दिए फिर छः, तो यहाँ पर जोड़ दोगे आठ, अब इस बार जोड़ दोगे दस, दस जोड़ने पर बनेगा ये फोर्टी फाइव। अब फोर्टी फाइव ऑप्शन में है नहीं तो पांचवा ऑप्शन आपका रहेगा, ठीक है ना। चलिए इसी तरह यहाँ पे चार ऐड कर दिए, यहाँ पे कितने नौ, नौ के बाद सोलह, सोलह के बाद पच्चीस, अब पच्चीस के बाद क्या ऐड करना है छत्तीस, तो छत्तीस ऐड करने के बाद कितना मिलने वाला आपको, देखिए फिर मिलेगा वन वन फाइव। यानी किया क्या है, ये है दोस्तों दो का स्क्वायर, ये है तीन का स्क्वायर, फिर चार का स्क्वायर, फिर पाँच का स्क्वायर, फिर छः का स्क्वायर, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अभी तक आपको। तो ऑप्शन इनमें इसमें भी फिफ्थ ही रहेगा क्योंकि यहाँ पर आपका ऑप्शन नहीं है कोई भी। नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरह से किया गया, नौ में आपकी दो से मल्टीप्लाई करी, अट्ठारह पहली संख्या बनी, फिर आपने नौ में चार से गुना करी तो छत्तीस, फिर नौ में आपने छः से नौ छः चौवन, फिर नौ में मल्टीप्लाई करी आपने किसने आठ से, फिर नौ में मल्टीप्लाई करोगे आप दस से, तो नब्बे आपका आंसर रहेगा। तो दूसरा ऑप्शन आपका ठीक है यहाँ पर, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पर इसे भी समझते हैं ये कैसे किया है। <clears throat> आठ में मल्टीप्लाई करिए आपने एक की और प्लस दस जोड़ दिया, ये मिला अट्ठारह। फिर अट्ठारह में दो की मल्टीप्लाई करी, नौ जोड़ दिया, पैंतालीस। बढ़ते हुए क्रम है, सॉरी फोर्टी फाइव था यहाँ पे। यहाँ पे मल्टीप्लाई करी तीन से, फिर आठ जोड़ दिया आपने, कितना मिला वन फोर थ्री। अब वन फोर थ्री में मल्टीप्लाई करनी है आपको फोर की, यहाँ मिलेगा सेवन, तो कितना मिलने वाला है यहाँ पे फाइव सेवन नाइन। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका रहेगा। <clears throat> यहाँ पे भी देखते हैं, यहाँ पे कितना जोड़ दे दोस्तों चार, यहाँ पे कितना, यहाँ पे कितना नौ। वैसे नौ जोड़ने पे दोस्तों गलत है, आठ जोड़ना पड़ेगा यहाँ पर आठ। यहाँ पे कितना जोड़ोगे, यहाँ पे जोड़ोगे नौ, यहाँ पे फिर जोड़ोगे चार, सोलह। तो मतलब हो क्या रहा ये, ये कुछ इस तरह से हो रहा दोस्तों। पहले दो का स्क्वायर, फिर दो की क्यूब, फिर तीन का स्क्वायर, है ना।
फिर तीन का स्क्वायर, फिर यहाँ पे ऐड किया आपने, ठीक है ना, तीन की क्यूब। एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे तीन की क्यूब ऐड करनी थी, ये तीन की क्यूब ऐड करने वाले यानी ट्वेंटी सेवन ऐड करने के बाद मिलेगा ये दोस्तों। फिर अब चार का स्क्वायर जोड़ना है आपको, चार का स्क्वायर जोड़ने के बाद कितना बनेगा, सेवेंटी नाइन। तो दूसरा ऑप्शन आपका रहेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ पे कुछ किया गया ऐसा है, यहाँ पे वन का क्यूब, यहाँ पे वन का स्क्वायर, यहाँ पे क्या है टू का क्यूब, फिर क्या किया टू का स्क्वायर, फिर थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर ऐड करने के बाद कितना मिलेगा यहाँ पे, थ्री का स्क्वायर करने के बाद मिलेगा यहाँ पे कितना बताइए, सिक्सटी टू, ठीक है ना। अब सिक्सटी टू, सॉरी दोस्तों, ये अब क्यूब ऐड करना था, थ्री का क्यूब, फिर मिलेगा ये, ठीक है ना। चलिए देखते हैं और नेक्स्ट किस तरह से क्वेश्चन होंगे हमारे। तो यहाँ पर फोर लिखा हुआ है तो फोर मिलेगा आपका दो के क्यूब में से अगर आप दो का स्क्वायर घटा दोगे तो कितना मिलेगा फोर। फिर इसी तरह से तीन के क्यूब में से तीन का स्क्वायर घटा दोगे तो मिलेगा आपको अट्ठारह। इसी तरह से चार के क्यूब में से चार का स्क्वायर घटा दो तो मिलेगा फोर्टी एट। तो पाँच के क्यूब में से फिर पाँच का स्क्वायर घटा दिया तो कितना मिलेगा आपका वन हंड्रेड। और यहाँ पर सिक्स के क्यूब में से सिक्स का स्क्वायर घटा दिया तो मिलेगा वन एट जीरो। तो वन एट जीरो का मतलब समझे, तो यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, पांचवा आंसर आपका रहेगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देखा जाए तो ये तो ग्यारह का ही स्क्वायर है, ये नौ का है, ये सात का है, ये पाँच का है, ये तीन का होगा, तो इसके बाद वन का स्क्वायर, तो वन ऑप्शन रहेगा आपका थर्ड आंसर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पर। ये थोड़ा सा बड़ी डिजिट है तो ध्यान में रख कर चलना दोस्तों। यहाँ पे किया क्या गया, यहाँ पर ग्यारह का स्क्वायर यानी एक सौ इक्कीस घटा देना है तो चार सौ चौवन बचने वाला। चार सौ चौवन में से फिर किया क्या हमने, फिर हमने घटाया नौ का स्क्वायर यानी इक्यासी, फिर मिलेगा कितना थ्री सेवन थ्री। फिर थ्री सेवन थ्री में से फिर घटाना है आपको कितना सेवन का स्क्वायर, तो सेवन का स्क्वायर घटाने के बाद थ्री टू फोर, और इसके बाद थ्री टू फोर में से फिर घटाना है आपको पाँच का स्क्वायर यानी पच्चीस, कितना मिलने वाला है two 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 nine nine है ना, टू नाइन नाइन सॉरी। तो ऑप्शन दूसरा ऑप्शन ठीक रहेगा दोस्तों यहाँ पे, <clears throat> समझे हम। तो इसी तरह धीरे से धीरे हमने चालीस क्वेश्चन दोस्तों कर लिए सोल्व। अब कुछ क्वेश्चन है और है, यहाँ पे तीन की मल्टीप्लाई करी, यहाँ पे भी तीन की, ठीक है ना, यहाँ पे भी तीन की है, यहाँ पे भी तीन की, तो सब में तीन की, यहाँ पे भी तीन की। एक बार फिर तीन की मल्टीप्लाई कर दो तो सात सौ उनतीस बन जाएगा आपका। तो कितना ऑप्शन रहेगा फोर्थ आपका, ठीक है ना। कौन सा ऑप्शन रहने वाला आपका यहाँ पे फोर्थ आप ऑप्शन आपका रहने वाला है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर कितना है, यहाँ पर भी ऐसे ऐसे ही आसान, दो की मल्टीप्लाई, दो के बाद तीन की मल्टीप्लाई, तीन के बाद फिर दो की, फिर तीन की, तो फिर दो की करोगे तो दो की मल्टीप्लाई अट्ठारह दूनी छत्तीस, तीन सौ साठ, तो ऑप्शन तीन रहेगा आपका। तो यहाँ पर पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह क्या होता है दोस्तों, तो पाँच सौ बारह को डिवाइड किया आपने दो से, फिर इसे डिवाइड किया आपने फिर दो से, फिर इसे डिवाइड किया दो से, इसे डिवाइड करोगे दो से तो थर्टी टू मिलेगा आपका। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका रहने वाला है, ठीक है ना। सबको दो से डिवाइड करते हुए चले आप। अब नेक्स्ट है क्या, दो एक एक, एक पॉइंट पाँच, तीन, सेवन पॉइंट फाइव, और नेक्स्ट आपको फाइंड करना। तो यहाँ पर देखा जाए तो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई की, यहाँ पर वन से, यहाँ वन पॉइंट फाइव से, यहाँ पर कितना टू से, फिर टू पॉइंट फाइव, पच्चीस या पचहत्तर, फिर थ्री से, थ्री से मल्टीप्लाई करने के बाद कितना मिलेगा आपको, तो ये मिलेगा आपका इक्कीस एक बाईस, यानी बाईस पॉइंट पाँच मिलेगा दोस्तों। ऑप्शन रहेगा फोर्थ आपका, ठीक है ना। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट पर क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, यहाँ पे है सोलह आठ, ठीक है ना, यह है सोलह, तो यहाँ पर डिवाइड किया गया टू से, तो चलिए, अगर यहाँ पर टू से तो अब संख्या मिली बड़ी, तो इसका मतलब अब करना होगा मल्टीप्लाई, फिर डिवाइड किया टू से, फिर मल्टीप्लाई थ्री से, फिर डिवाइड किया टू से, फिर मल्टीप्लाई थ्री से, तो अठारह तिया चौवन, तो थर्ड आंसर आपका रहेगा। ठीक है ना दोस्तों, अभी तक तो क्वेश्चन समझ में आया होगा आपकी, कोई प्रॉब्लम नहीं। नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान रखना, पहले डिजिट सेवन है, सेवन को मल्टी यानी क्या किया आपने, सेवन को टू से मल्टीप्लाई, ठीक है ना। उसके बाद एक मिनट दोस्तों, ये तो बना नहीं, एक मिनट करते हैं ट्राई, मैं थोड़ा सा रफ कर देता हूँ। <clears throat> अब यहाँ पर किया कुछ ऐसा है, थोड़ा सा ध्यान से देखिए, तीन से मल्टीप्लाई करिए और तीन जोड़ दिया, फोर, ये तो ठीक है यहाँ तक। इसके बाद फिर बढ़ते हैं, यहाँ पर ट्वेंटी फोर में मल्टीप्लाई करी तीन से और फोर ऐड कर दिया इस बार, ठीक है, अब तो बन गया दोस्तों ये। तो फिर सेवेंटी सिक्स में क्या मल्टीप्लाई करी, तीन से ऐड कर दिया फाइव, तो two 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 three three, तो इसी तरह से आप करते रहोगे तो आपका मिला सात सौ पाँच। सात सौ पाँच में तीन से मल्टीप्लाई और सात से कितना है, इक्कीस और बाईस, ठीक है ना, इक्कीस और बाईस, ये चौथा ऑप्शन आपका रहेगा, ठीक है। अब दूसरी बात, यहाँ पर चार के साथ दो से मल्टीप्लाई कर दो और दो जोड़ दो तो कितना मिला दस। अब दस के साथ तीन से मल्टीप्लाई करके तीन जोड़ दो, कितना मिला तैंतीस। अब तैंतीस के साथ करना क्या है, चार से मल्टीप्लाई करनी और चार जोड़ देना, तो कितना मिलेगा आपको एक सौ छत्तीस, यानी एक सौ बत्तीस मिलने वाला ना। तो एक सौ छत्तीस को फिर आपने किया पाँच से मल्टीप्लाई, फिर कितना ऐड करोगे इस बार, पाँच ही जोड़ देंगे, तो कितना हुआ छः आठ पाँच, तो छः आठ पाँच थर्ड ऑप्शन आपका रहेगा। नेक्स्ट पर चलते हैं दोस्तों, दस के साथ आपने दो से गुना की और पाँच यहाँ पर घटा दिए, बीस यानी पाँच पंद्रह मिले, पंद्रह में फिर आपने तीन से मल्टीप्लाई करी तो फिर मिला ये चालीस, चालीस में फिर चार से मल्टीप्लाई करी, फिर पाँच घटा दिया, ये मिला एक सौ पचपन। एक सौ पचपन में फिर आपने क्या किया, पाँच से मल्टीप्लाई और पाँच घटा दिया, तो अब बचा सात सौ सत्तर, तो ऑप्शन रहेगा दूसरे वाला, ठीक, ठीक है ना दोस्तों। नेक्स्ट पर चलते हैं, ये थोड़ा सा ध्यान देने वाला क्वेश्चन है। कितना है यहाँ पे? आठ सौ अठासी। इसमें कुछ किया ऐसा गया, दो सौ तो कर दिया भाग, फिर माइनस दो कर दिया, तो यहाँ पर मिला चार सौ बयालीस। फिर चार सौ बयालीस को आपने फिर दो से डिवाइड करा और दो फिर घटाया, तो फिर बचा दो सौ उन्नीस। दो सौ उन्नीस को फिर दो से डिवाइड करा, दो घटा दिया, तो यहाँ पर मिला एक सौ सात पॉइंट पाँच। तो ठीक है, इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर एक सौ सात पॉइंट को दो से डिवाइड कर दोगे, दो घटा दोगे, ये मिलेगा आपका इक्यावन पॉइंट सात पाँच। ठीक है दोस्तों, और देखते हैं नेक्स्ट। और में क्या किया गया, तीन में जोड़ दिए कितने, यहाँ पर कितना <clears throat> चार, ओहो यहाँ पर तो ऐड करें, यहाँ पर मल्टीप्लाई करी दोस्तों, यहाँ पर फिर चार, यहाँ पर फिर मल्टीप्लाई, सॉरी चार नहीं अट्ठाईस पाँच पाँच, तो पाँच से मल्टीप्लाई करी, तो इसका मतलब फिर पाँच फिर जोड़ दोगे आप, छः जोड़ोगे इस बार, तो ये बना गया एक सौ इकहत्तर। ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों ये पचास क्वेश्चन थे जो हमने सोल्व किए अभी अपने चालीस मिनट में। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज की क्लास आपको पसंद आई होगी, ठीक है ना। तो अगर आप हमारे चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और दोस्तों अगर आपने बेसिक क्लास नहीं देखी तो इससे पहले ही हमने एक बेसिक क्लास बनाई, वो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि उसका बेनिफिट ये होगा आपको पता लग जाएगा किस किस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इसी नई उमंग और जोश के साथ जैसे आपके क्लास पसंद आई, अगर आपको क्लास पसंद आई तो दोस्तों इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, जितना ज़्यादा हो हो सके शेयर कीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं जैसे हमने अपने स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट के कहने पर ये चैनल स्टार्ट किया था और उनकी फ़ायदे के लिए, वैसे तो हमारा अपना सेंटर है दोस्तों, पर फिर भी अगर आप भी अपने दोस्त को किसी को बेनिफिट पहुंचाना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़ने के लिए कहिए। तो दोस्तों इसी के साथ विदाई लेते हैं, ठीक है ना। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जब तक मेहनत करते रहिए जब तक ज्वाइनिंग लेटर आपके हाथ में ना हो। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।